आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं news today YouTube channel पे। आज सुबह की खबर में यहाँ पे आप देख रहे हैं कि 12 महीने में एक हुई, अब 9 महीने में होनी है पाँच परीक्षाएँ। तो इस साल जो है तकरीबन 9 महीने में जो है आप सभी के पाँच परीक्षाएँ ली जाएंगी, लेकिन ये परीक्षाएं कब ली जाएंगी किसी को नहीं पता है। यूनिवर्सिटी खुद संशय में है, यूनिवर्सिटी खुद विचार विमर्श कर रही है कि परीक्षा कराई जाए कि नहीं कराई जाए। आपका क्या सुझाव है या आपका क्या सवाल है, अपना ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में देंगे। ये जब न्यूज़ आप पूरा सुन लेंगे तब, क्योंकि इस न्यूज़ में ना सिर्फ यूनिवर्सिटी अपना पल्ला झाड़ते हुए नज़र आती है और कोरोना का तो बहाना एक है ही, आप सभी को मालूम ही है। लेकिन आपका क्या कहना है? हम मानते हैं कि कोरोना है, लेकिन हम ये नहीं मानते हैं कि यूनिवर्सिटी काम अपना सही टाइम पे कर पाती है। तो आप जो है इस वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के बीच में। चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया आपके फ्रेंड्स ने या आपने, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि ऐसी ही खबरें जो हम आप सभी तक लाते रहते हैं बिहार यूनिवर्सिटी से रिलेटेड या बिहार के किसी भी एग्जामिनेशन से रिलेटेड कोई न्यूज़ आती है, अपडेट आती है, तो हम आप सभी तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। तो आज की रिपोर्ट में जैसा कि आप जो है जानने वाले हैं कि आपकी परीक्षाएं जो है पाँच कौन कौन सी होने वाली है। तो सबसे पहले तो हम इस खबर को आपको पढ़ के बताते हैं। बी आर ए बिहार विश्वविद्यालय के छात्र अभी जो है कोरोना संक्रमण के कारण जो है पढ़ाई और परीक्षा के नुकसान से उभर भी नहीं पाए हैं कि उनके सामने फिर मुसीबत खड़ी हो गई है। साथ ही बीबी के लिए भी जो है समस्या बढ़ गई है। साल 2020 में स्नातक की तीन परीक्षाओं में से जो है बीबी सिर्फ एक परीक्षा ले सका है। अब इस साल जो है बचे नौ महीने में तकरीबन पाँच परीक्षाएं जो है यूनिवर्सिटी को लेनी है और इसकी रिजल्ट भी जारी करनी है, जो कि बहुत बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य होगा यूनिवर्सिटी के लिए। इससे पिछले साल के जो है स्नातक पार्ट वन के अलावा जो है इस साल के तीनों पार्ट की सहित एवं एक कंपार्टमेंटल पेपर की परीक्षा भी जो है कराई जाने की बात कही जा रही है। अब जो है यहाँ पे यूनिवर्सिटी ने पार्ट वन की ही परीक्षा नहीं कराई है, तो बाकी कंपार्टमेंटल की हम क्या बात करें। इस साल रिजल्ट भी देना है। इसके अलावा जो है पिछले साल के स्नातक पार्ट टू की परीक्षा का रिजल्ट भी जो है जारी करना है, जो कि अभी तक के नहीं आ पाया है। कोरोना के कारण सरकार की ओर से जो भी गाइडलाइन जारी की गई है उसके चक्कर में ग्यारह तक आप लोगों के कॉलेजेस बंद रहेंगे, लेकिन यूनिवर्सिटी ये कहने के लिए तैयार नहीं है कि हम इसी बीच में जो है कार्य को आगे बढ़ाएंगे और आपकी जो है परीक्षा की डेट की अनाउंसमेंट करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पे सरकार ने क्लियरली कहा है कि परीक्षा पर कोई भी रोक नहीं लगाई जाएगी। पूर्व में निर्धारित जो भी परीक्षाएं थे वो परीक्षाएं जो है होंगे, ऐसा जो है गवर्नमेंट की तरफ से नोटिस दिया गया। लेकिन यूनिवर्सिटी का क्या कहना है कि 11 अप्रैल तक जो है कॉलेज को जो है बंद रखने का आदेश है। हालांकि परीक्षाओं पर जो है रोक नहीं लगाई गई है, जो मैंने बात आपको बताई है, लेकिन बीबी प्रशासन यह निर्णय नहीं कर पा रहा है कि परीक्षा कब से शुरू कराई जाए। बीबी प्रशासन कोरोना की स्थिति को जो है भाप रहा है। इसके बाद ही अब परीक्षा की घोषणा बीबी की ओर से की जाएगी। वर्ष 2019 में स्नातक पार्ट वन में एडमिशन लेने वाले छात्रों की परीक्षा तिथि भी जो है अभी तक के जारी नहीं हो सकी है। पिछले महीने तक जो है संबद्धता को लेकर के जो है पार्ट वन की परीक्षा फंसी थी। अब कोरोना के बढ़ते मामले के कारण जो है तिथि पर जो है ब्रेक सा लग गया है। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर मनोज कुमार ने कहा है कि परीक्षा के लिए जो है विभाग की जो है तैयारी पूरी है, लेकिन कोरोना संक्रमण के बढ़ने के कारण स्थितियों का जो है आकलन किया जा रहा है। परीक्षा की तिथि की घोषणा नहीं की जा सकती। उच्च अधिकारियों से भी जो है परीक्षा को लेकर के विचार विमर्श किया जा रहा है। इधर जो है छात्र को चिंता इस बात की है कि पिछले साल वाली जो है पार्ट वन की परीक्षा उनकी जल्द अगर नहीं ली गई तो उनकी पार्ट टू की परीक्षा जो है फंस जाएगी इसी बीच। तो ये बात तो है कि आपकी पार्ट वन की परीक्षा जब तक के नहीं होगी तब तक के पार्ट टू की परीक्षा नहीं कराई जा सकती है। लेकिन यूनिवर्सिटी जो है कह रही है हम तैयार हैं, लेकिन कोरोना जो है आ गया है, इसके चक्कर में अब एग्ज़ाम पर जो है ब्रेक लग गया है, मतलब आपका एग्ज़ाम डेट पर ही ब्रेक लग गया, तो एग्ज़ाम कहाँ से कराई जाएगी। अब यूनिवर्सिटी एक पुख्ता रिपोर्ट नहीं दे पाती है बच्चों तक, जिससे कि बच्चे ये समझ पाएँ कि उनकी परीक्षाएँ कब ली जाएंगी, अप्रैल के महीने में ली जाएंगी या इसके बाद ली जाएंगी। यहाँ तक कि मैं आपको बता दूँ बीएड की जो एंट्रेंस की जो एग्जामिनेशन की फॉर्म भरानी थी उस पर भी रोक लगा दिया गया है। अब इसी प्रकार से जो है पार्ट वन की परीक्षा भी जो है टल चुकी है, मतलब आपकी परीक्षा जो है अब अप्रैल के महीने के अंत से शुरू होगी। ये कोरोना संक्रमण जो बढ़ रहा है इसके लेकर के बहुत ज़्यादा दिक्कतें हैं। अब आप इसके ऊपर क्या टिप्पणी करना चाहते हैं ये नीचे कमेंट में लिख सकते हैं और अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो के माध्यम से भी आप अपनी जो है बात पहुंचा सकते हैं हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में। तो हम तब तक के लिए चलते हैं, धन्यवाद।